Namskar dosto, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मेरा नाम है ऋषि। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं मुख्यमंत्री kanya utthan yojana के बारे में। दोस्तों, मुख्यमंत्री kanya utthan yojana के अंतर्गत जो भी लड़कियां यहाँ पे 2021 में इंटर पास किए हैं उनका ऑनलाइन आवेदन शुरू कर दिया गया है। उनका पच्चीस हज़ार रुपये के लिए जो ऑनलाइन आवेदन लिया जाने वाला है उसका आवेदन जो यहाँ पे शुरू कर दिया गया है। मैंने ऑफिशियली यहाँ पे जो है बात किया है और बात करने के बाद मुझे पता चला है कि जो आप लोगों का ऑनलाइन आवेदन है वो यहाँ पे शुरू हो चुका है। जो भी लड़के यहाँ पे 2021 में पास हुए हैं वो जो यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं, जिसमें कि उनको जो यहाँ पे पच्चीस हज़ार रुपये का जो प्रोत्साहन राशि है वो यहाँ पे जो है दिया जाएगा। तो आज के इस वीडियो को हम जानकारी देने वाले हैं कि किस तरीके से आप लोगों को ऑनलाइन आवेदन करना है। यहाँ पे दोस्तों मैंने आप लोगों को वीडियो बनाकर जानकारी दिया था कि जो इसका वेबसाइट है वो यहाँ पे जारी हो चुका है, लेकिन अभी आप लोगों को आवेदन नहीं करना है। तो ऐसे में मैंने जो यहाँ पे कल बात की और बात करने के बाद मुझे पता चला कि यहाँ पे आवेदन जो है वो शुरू हो चुका है। मैट्रिक और इंटर दोनों के लिए आवेदन शुरू हो चुका है। तो अभी अगर आप यहाँ पे जो है इंटर का वीडियो देख रहे हैं तो समझ जाइए कि जो मैट्रिक का वीडियो है वो भी आप लोगों का चैनल पर आ चुका होगा। तो चैनल पर जाकर जो है आप मैट्रिक का भी वीडियो यहाँ पे देख सकते हैं। तो अगर आप मैट्रिक वाले छात्र हैं तो मैट्रिक का भी वीडियो जो है आपको चैनल पे मिल जाएगा। और अभी जो इंटर वाले छात्र हैं उनको किस प्रकार से आवेदन करना है पूरा स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे जो है मैं बताने वाला हूँ। पहले जो आप लोग का आवेदन होता था उससे थोड़ा सा डिफरेंट यहाँ पे होने वाला है, थोड़ा सा दूसरे तरीके से आप लोग का जो आवेदन है वो होने वाला है। तो किस तरीके से आवेदन करना होगा, क्या क्या डॉक्यूमेंट आप लोग को यहाँ पे अपलोड करना होगा, कहाँ क्या भरना होगा, सब कुछ मैं आप लोग को यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखते रहिए। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर सब्सक्राइब दबा कर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए इस वीडियो को, जितना उसका शेयर कीजिए ताकि और भी लोग को जानकारी मिल सके। चलिए शुरू करते हैं अपना आज के वीडियो। जैसा कि आप देख पाऊँ दोस्तों, मैं जो नया वेबसाइट है उसको यहाँ पे ओपन कर रखा हूँ। यहाँ पे आप देख पाऊँ दोस्तों, मुख्यमंत्री कन्या उत्थान माध्यमिक प्लस टू यहाँ पे आप देख पाओगे। तो इस पे जो है आप लोगों का ऑनलाइन आवेदन होने वाला है। यही वेबसाइट है जिसपे कि आप लोगों का ऑनलाइन आवेदन लिया जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे आप नीचे कीजिएगा तो कुछ और जानकारी दिया गया है, जैसे कि यहाँ पे जो है आप अपना नाम चेक कर सकते हैं लिस्ट में। तो इस पे मैंने आप लोगों को वीडियो बनाकर जानकारी दिया था कि किस तरीके से आप लोगों को लिस्ट चेक करना है। तो अगर आप लोगों का लिस्ट में नाम है तो ही आप यहाँ पे आवेदन कर पाइएगा। अब यहाँ पे जो भी लड़कियाँ फर्स्ट, सेकंड या फिर थर्ड डिवीजन पास हुए हैं सभी को यहाँ पे पैसा मिलता है, चाहे वो जनरल कास्ट के भी हों तभी उनको जो यहाँ पे पैसा दिया जाता है। तो अगर आप यहाँ पे फर्स्ट, सेकेंड या फिर थर्ड पास हुए हैं 2021 में तो एक बार लिस्ट चेक कर लीजिए कि आपका नाम है या फिर नहीं है, और अगर आपका नाम होता है तो आप जो यहाँ पे आवेदन कर पाइएगा। तो इस तरीके से आप लोगों का यहाँ पे अपडेट है। अब दोस्तों बात करते हैं कि आप लोगों का आवेदन किस तरीके से होने वाला है। सबसे पहले मैं आप लोगों को यहाँ पे लाइव दिखा देता हूँ कि किस तरीके से मैंने जो यहाँ पे बात किया और बात करने के बाद मुझे यहाँ पे जानकारी दिया गया है कि आप लोगों का जो ऑनलाइन आवेदन है वो शुरू कर दिया गया है। तो यहाँ पे आप देख पाओ दोस्तों, for any inquiry mail us on, यहाँ पे मेल आप लोगों का बताया गया कि इस पर आप जो है मेल कर सकते हैं और मेल करने के बाद आप लोगों को पूरा जानकारी यहाँ पे दिया जाएगा। तो इस पर मैंने जो यहाँ पे मेल किया था कल, तो मेल करने के बाद कुछ इस तरीके से हमें जो यहाँ पे उनका जो है रिप्लाई मिला। यहाँ पे आप देख पाओगे कि ओनली पास फॉर बिहार बोर्ड, जिनका नाम है वेबसाइट पे उन्हीं का एप्लीकेशन भरा जाएगा, यानी कि जिनका यहाँ पे लिस्ट में नाम है उन्हीं का यहाँ पे जो है भरा जाएगा। और यहाँ पे साफ साफ उन्होंने बताया कि और नाम ऐड नहीं होता, ये सारा लिस्ट बिहार बोर्ड ने सेंड किया है। यानी कि अगर आप ये चाह रहे हैं कि हमारा लिस्ट में नाम नहीं है तो हम ऐड करवा लें, तो ऐसा कुछ नहीं होगा। जो भी यहाँ पे लिस्ट है उसी के माध्यम से जो है आप लोगों का आवेदन लिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आप देख लीजिए दोस्तों कि यहाँ पे मैंने जो ऑफिशियल मेल है उसी पे मेल किया था, आप यहाँ पे एक बार मिला लीजिए कि वही मेल है। तो उस पर मैंने जो है मेल किया और मेल करने के बाद यहाँ पे जो है मुझे ये साथ कुछ रिप्लाई मिला। और रिप्लाई मिलने के बाद यहाँ पे नीचे उन्होंने और भी बताया था कि आप लोगों का जो आवेदन है वो शुरू कर दिया गया। यहाँ पे आप देख सकते हैं उन्होंने लिंक मुझे भेजा कि आप जो है इस लिंक से आवेदन कर सकते हैं। साथ में आवेदन में क्या क्या ध्यान रखना है उसके बारे में भी यहाँ पे जो जानकारी दिया गया है। यहाँ पे आप देख लीजिए, अगर आप चाहें तो इसको पढ़ सकते हैं, इसको रोककर आप जो है इसको एक बार देख सकते हैं, या फिर आप खुद भी मेल कीजिएगा तो भी आप लोगों को जो यहाँ पे रिप्लाई आ जाएगा। तो इस तरीके से यहाँ पे जो है रिप्लाई दिया गया है कि आप लोगों का जो आवेदन है उसको यहाँ पे शुरू कर दिया गया है। अब दोस्तों इस लिंक पे आपको किस तरीके से आना है, इस वेबसाइट पे किस तरीके से आना है, सबसे पहले मैं आपको वो बताता हूँ। उसके बाद आपको बताऊंगा कि स्टेप बाय स्टेप आपको आवेदन किस तरीके से करना है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको करना क्या है, आपको अपने गूगल में टाइप करना है ytrishi। जैसे आप ये अपने गूगल में टाइप करते हैं सबसे पहला जो लिंक मिलेगा उस पर क्लिक करके आपको जो इस वेबसाइट पर चले आना है, या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा वहां से क्लिक करके आप आ सकते हैं। यहाँ पर आने के बाद आपको करना क्या है, थोड़ा सा नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे आप देख पाओ दोस्तों Bihar Inter Protshan yojana 2021 ऑनलाइन। अगर आप मैट्रिक वाले हैं तो यहाँ से आप क्लिक करके जो है मैट्रिक का आवेदन कर सकते हैं। तो हम जो है अभी इंटर का आपको दिखा रहे हैं, तो इंटर पे आपको जो है क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे इंटर पे क्लिक करते हैं कुछ इस तरीके से आप लोगों का जो यहाँ पे वेबसाइट होगा वो जो यहाँ पे ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद आपको करना क्या है, थोड़ा सा नीचे आना है और सबसे नीचे आप लोगों को जो यहाँ पे इंपॉर्टेंट लिंक्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पे आप देख पाओ दोस्तों Bihar Inter Protshan yojana 2021 इंपॉर्टेंट लिंक, यहाँ पे फॉर Online Apply, तो यहाँ पे क्लिक पे क्लिक करके आप जो Online Apply कर सकते हैं, या फिर जो ऑफिशियल वेबसाइट पे क्लिक कीजिएगा तो कुछ इस तरीके का जो वेबसाइट है वो जो है आप लोग का ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे सबसे पहले आपको लिस्ट चेक कर लेना है, उसके बाद ही आपको यहाँ पे आवेदन करना है। और साथ में आवेदन करने के बाद यहाँ पे आप देख लीजिए जानकारी दिया जा रहा है कि पंजीयन के बाद विभागीय सत्यापन के बाद आपको अपने आवेदन की अंतिम रूप देने के लिए आपके मोबाइल पर यूजर आईडी और पासवर्ड प्राप्त होगा। यानी कि दोस्तों यहाँ पे जो है पहले क्या होता था कि आप लोग डायरेक्ट यहाँ पे फाइनल सबमिट कर सकते थे, जो भी रिजेक्ट होना था वो जो है यहाँ पे रिजेक्ट हो जाता था बाद में। लेकिन अभी क्या होगा दोस्तों कि पहले आप लोग का यहाँ पे वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद आप लोग का जो यूजर आईडी और जो पासवर्ड है वो आपके Email आईडी पे भेजा जाएगा। अगर आपका सब कुछ सही रहता है तभी आपका यूजर आईडी और पासवर्ड भेजा जाएगा, उसके बाद ही आप जो यहाँ पे फाइनल सबमिट कर पाइएगा। तो इस बात का आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। अब दोस्तों आपको आवेदन करना है तो क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे आप देख पाओगे student click here to apply, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है, या फिर यहाँ पे जो Online Apply का लिंक है यहाँ पे भी आप क्लिक कर सकते हैं। कुछ इस तरीके से आप लोग का जो वेबसाइट है वो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप देख पाओगे न्यू स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हैं कुछ इस तरीके से आप लोग का जो वेबसाइट है वो जो यहाँ पे ओपन हो जाएगा।
सबसे पहले आप लोगों को अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालकर इसको जो यहाँ पे रजिस्टर करना होगा। तो रजिस्टर किस तरीके से होता है मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो कुछ इस तरीके से आप लोगों का जो वेबसाइट है वो यहाँ पे ओपन हो जाएगा। यहाँ पे जो है चार स्टेप में आप लोगों को पूरा कंप्लीट करना होगा। सबसे पहले रजिस्ट्रेशन, उसके बाद यहाँ पे डिपार्टमेंट से वेरिफिकेशन आएगा और यहाँ पे आप लोगों का यूजर आईडी और पासवर्ड जो है वो आप लोगों को भेजा जाएगा। और उसके बाद आप यहाँ पे जो है अप्लाई फॉर scholarship यहाँ पे यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि फाइनल सबमिट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप लोग का बैंक वेरीफाई किया जाएगा और उसके बाद आप लोग का पेमेंट जो है वो किया जाएगा। तो यहाँ पे आपको करना क्या दोस्तों, अगर आप इसको पढ़ना चाहते हैं तो इसको पढ़ सकते हैं। यहाँ पे कुछ जानकारी दिया गया, जैसे कि आप लोग का खुद का यहाँ पे अकाउंट होना चाहिए, ज्वाइंट अकाउंट यहाँ पे नहीं चलेगा, इस बात का आपको यहाँ पे जो है ध्यान रखना है। उसके बाद यहाँ पे आप लोग को बताया गया दोस्तों कि मैं एतत् घोषणा करती हूँ कि मेरा प्लस टू परिणाम की घोषणा के समय मैं अविवाहित थी, यानी कि दोस्तों यहाँ पे जो अविवाहित लड़कियाँ हैं वही आवेदन कर सकते हैं। जब उनका यहाँ पे रिजल्ट आया था तो उनका शादी नहीं होना चाहिए, उसके बाद अगर शादी हुआ है तो भी वहाँ पे जो है आवेदन कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे आप लोगों को जो है टिक कर देना है, सब पे आप लोगों को टिक कर देना है। यहाँ पे आप लोगों को जितना भी मिलता है, मिलने के बाद यहाँ पे आपको करना है कंटिन्यू पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं आप लोग को यहाँ पे पूरा डिटेल भरने के लिए आ जाएगा। सबसे पहले यहाँ पे जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो आप लोगों को डालना है, कितना नंबर उन्होंने लाया था वो नंबर डालना है, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डालना है, यहाँ पे नेम ऑफ स्टूडेंट, तो यहाँ पे जो स्टूडेंट का नाम होगा वो डालना होगा। उसके बाद यहाँ पे मैरिड या फिर अनमैरिड, तो यहाँ पे आप लोग को नो रहने देना है। अगर मैरिड है तो यहाँ पे यस आपको कर देना है, अगर नहीं मैरिड है तो इसको यहाँ पे नो रहने देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको करना क्या दोस्तों, आधार वेरिफिकेशन का नंबर डालना है, यानी कि यहाँ पे जो है आधार कार्ड में जो नाम है वही नाम आप लोग को सेम टाइप करना है। उसके बाद यहाँ पे आप लोग को अपना आधार नंबर डालना है, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डालना है जो कि आधार कार्ड में है, सेम आप लोग को डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे डालना है। अब एक बात का आप ध्यान रखिएगा दोस्तों कि यहाँ पे जो मार्कशीट है और जो आधार कार्ड है दोनों का डेट ऑफ बर्थ अगर मैच करता है तो बहुत ही अच्छी बात होगी और वही आप लोग यहाँ पे जो है कोशिश कीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे करना है, नीचे करने के बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर आपको डालना है और यहाँ पे जनरेट ओटीपी पे आपको क्लिक करना है। तो आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पे डालकर वेरीफाई करना है। उसके बाद यहाँ पे आप लोग का ईमेल वेरिफिकेशन होगा, अगर आपके पास ईमेल आईडी है तो सेम उसी तरीके से आपको ओटीपी लाकर आपको अपना ईमेल आईडी यहाँ पे वेरीफाई करना होगा। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे करना है, नीचे करने के बाद यहाँ पे आप देख पाओ दोस्तों आप लोगों का बैंक का डिटेल है, तो यहाँ पे आपको आईएफएससी कोड डालना है, यहाँ पे बैंक का नाम डालना है, यहाँ पे अकाउंट नंबर डालना है और फिर से अकाउंट नंबर डालना है। और ये जो आप लोग को यहाँ पे कैप्चा दिख रहा है ये कैप्चा डालकर यहाँ पे जो है आप लोग को प्रीव्यू बिफोर रजिस्ट्रेशन पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो आप लोग का जो रजिस्ट्रेशन है उसके लिए यहाँ पे पूरा फॉर्म आप लोग का फिल होकर आ जाएगा कि क्या क्या आपने भरा है उसको एक बार देख लीजिएगा। उसके बाद आप सबमिट कर दीजिएगा तो आप लोग का जो रजिस्ट्रेशन है वो यहाँ पे जो हो जाएगा। तो मैं जो रजिस्ट्रेशन कर लेता हूँ उसके बाद आगे आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। दोस्तों जब आप यहाँ पे जो आधार नंबर डालकर यहाँ पे वेरीफाई आधार पे क्लिक करते हैं तो कुछ इस तरीके से आप लोग का ग्रीन कलर में आ जाएगा। यहाँ पे आप देख पाएंगे आधार वेरीफाइड, यानी कि आप लोग का जो आधार कार्ड है वो आपके डिटेल के साथ यहाँ पे मैच हो चुका है, तो इसलिए आप लोग का जो है आधार वेरीफाइड का ऑप्शन आ जाएगा। अगर आपका ये नहीं आता है तो आप लोग का आवेदन नहीं हो पाएगा, इस बात का आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। तो आप लोग का जो आधार कार्ड है उसको वेरीफाई करना जरूरी है। तो मैंने जो है आपको आधार कार्ड यहाँ पे वेरीफाई करके दिखा दिया है, उसके बाद आगे हम आपको यहाँ पे दिखाते हैं। तो जब आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं तो कुछ इस तरीके से आप लोग को यहाँ पे जो है एक मैसेज शो हो जाएगा। यहाँ पे आप देख पाओगे रजिस्ट्रेशन सक्सेस, और यहाँ पे जो है आप लोगों को कुछ जानकारी दिया जाए, जैसे कि आपका आवेदन पूरा नहीं हुआ है, कृपया विभागीय सत्यापन की प्रतीक्षा करें।
विभागीय सत्यापन के बाद आपको आवेदन पूरा करने के लिए आपकी पंजीकृत ईमेल आईडी या मोबाइल नंबर पर जो है यहाँ पे यूजर आईडी और पासवर्ड भेजा जाएगा। यानी कि दोस्तों अभी जो है आप लोगों को यूजर आईडी और पासवर्ड नहीं मिलेगा। इसके बाद जो है आप लोगों का एक और स्टेप बाकी रहता है। जब आप लोगों का यूजर आईडी और पासवर्ड आपके मोबाइल नंबर पे भेज दिया जाएगा, उसके बाद आपको यहाँ पे लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के बाद यहाँ पे जो है आपको फाइनल सबमिट करना होगा। तो अभी आप लोगों को इंतजार करना है। ये जो प्रक्रिया है दोस्तों इसमें जो है कुछ समय आप लोगों का लग सकता है। यहाँ पे आप लोगों को बताया दोस्तों कि ये प्रक्रिया बैंक के सत्यापन के पश्चात के द्वारा फाइनलाइज करने के पश्चात ही पूरा होगा। यानी दोस्तों यहाँ पे जो है आप लोग का सारा वेरिफिकेशन होने के बाद आप लोग को यहाँ पे जो है फाइनलाइज करना होगा। नीचे आप लोग का जो डिटेल है वो आप लोग को शो कर देगा। शो करने के बाद यहाँ पे आपको जो है प्रिंट पे क्लिक करना है। प्रिंट पे क्लिक करके आपका जो प्रिंट होगा उसको यहाँ पे डाउनलोड करके या फिर सेव करके आपको यहाँ पे रख लेना है। तो मैं जो प्रिंट है उसको यहाँ पे सेव कर लेता हूँ। सेव करने के बाद आगे आपको दिखाता हूँ। तो मैंने जो यहाँ पे प्रिंट सेव कर लिया। प्रिंट सेव करने के बाद आपको करना क्या है, नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे क्लिक है टू कंटिन्यू पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो कुछ इस तरीके से आप लोग का यहाँ पे ओपन हो जाएगा। अब अगर आपके पास यूजर आईडी और पासवर्ड यहाँ पे आ जाता है तो आप लोगों को लॉगिन करके यहाँ पे जो है फाइनल सबमिट करना होगा, नहीं तो जो है आपको यहीं पे प्रोसेस रोक देना है और इसके बाद आपको इंतजार करना है दो दिन, चार दिन, दस दिन, जितना दिन बाद आप लोग का वेरिफिकेशन हो जाएगा और आप लोगों का यूजर आईडी और पासवर्ड आ जाएगा, उसके बाद आप लोग को यहाँ पे आगे का प्रोसेस करना है। तो इस तरीके से सबसे पहले आप लोग को यहाँ पे जो अप्लाई कर लेना है और अप्लाई करने के बाद आप लोग को कुछ दिन इंतजार करना है। जब यहाँ पे जो यूजर आईडी और पासवर्ड आ जाता है तो मैं आप लोग को आगे का प्रोसेस दिखा दूंगा कि किस तरीके से आपको फाइनल सबमिट करना है। लेकिन अभी फिलहाल आप लोगों का फाइनल सबमिट नहीं होगा, तो आपको जो फिलहाल यही करना है, इतना ही प्रोसेस आप लोगों को करना होगा। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर कीजिए इस वीडियो को ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट मंथ, तक के लिए धन्यवाद।